हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का अपने HDS tutorial पर स्वागत है। आज हम लोग Class 7 का हिस्ट्री का क्वेश्चन आंसर करने वाले हैं, चैप्टर 10। ओके, चैप्टर 10 का क्वेश्चन आंसर करेंगे और चैप्टर 10 का नाम है 18वीं शताब्दी में उभरे नए राज्य। तो वीडियो के साथ बने रहिए और अगर कहीं पर दिक्कत होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिएगा, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। तो चलिए बढ़ते हैं क्वेश्चन आंसर की ओर। सबसे पहला नंबर देखिए, रिक्त स्थानों की पूर्ति कीजिए। ओके, खाली स्थानों को भरना है। क नंबर देखिए, मुगल दरबार के सरदार खालिस्तान और खालिस्तान गुटों में बट गए थे। तो देखिए मुगल दरबार के सरदार हिंदुस्तानी और मुगल गुटों में बट गए थे। अब देखिए सेकेंड ख नंबर, हैदराबाद राज्य की संस्थापक, ओके हैदराबाद राज्य का संस्थापक खालिस्तान था। तो इसका आंसर हो जाएगा चिन किलिच खां। ओके, चिन किलिच खां, इसे आप नोट कर लीजिए। फिर देखिए ग नंबर, स्वतंत्र बंगाल राज्य की स्थापना खालिस्तान ने की। तो इसका आंसर हो जाएगा मुर्शिद कुली खां। ओके, मुर्शिद कुली खां ने स्वतंत्र बंगाल राज्य की स्थापना की। अब देखिए घ नंबर, खालिस्तान ने जयपुर को अपनी राजधानी बनाई। तो इसका आंसर हो जाएगा सवाई राजा जयसिंह। ओके, सवाई राजा जयसिंह ने जयपुर को अपनी राजधानी बनाई। फिर देखिए अंगा नंबर, अंगा नंबर का क्वेश्चन है, अवध का अंतिम नवाब खालिस्तान था। तो इसका आंसर हो जाएगा वाजिद अली शाह। ओके, अवध का अंतिम नवाब वाजिद अली शाह था। फिर देखिए च नंबर, खालसा पंथ की स्थापना खालिस्तान ने की थी। तो इसका आंसर हो जाएगा गुरु गोविंद सिंह। ओके, खालसा पंथ की स्थापना गुरु गोविंद सिंह ने की थी। फिर देखिए 6 नंबर, शिवाजी ने खालिस्तान की उपाधि धारण की। तो इसका आंसर है छत्रपति। ओके, शिवाजी ने छत्रपति की उपाधि धारण की। इसे आप नोट कर लीजिए। इसके बाद में बढ़ते हैं अब सेकेंड नंबर। सेकेंड नंबर का क्वेश्चन देखिए, सही मिलान कीजिए। ओके, सही मिलान करना है राज्य और उसका संस्थापक के साथ, राज्य को उसका संस्थापक के साथ मिलान करना है। तो देखिए सबसे पहला है अवध। अवध के संस्थापक कौन थे? तो इसका आंसर हो जाएगा अवध के संस्थापक सआद अली खां। ओके, सआद अली खां। तो अवध के साथ सआद अली सआद खां को मैच करना है। अब देखिए मराठा। ओके, तो मराठा राज्य के संस्थापक कौन थे? तो मराठा राज्य के संस्थापक थे शिवाजी। क्लियर है। फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर बंगाल। तो बंगाल के संस्थापक थे मुर्शिद अली सॉरी मुर्शिद कुली खां। ओके, मुर्शिद कुली खां, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए नेक्स्ट जाट। तो जाट का मिलान हो जाएगा पहला नंबर के साथ, चूड़ामन एवं बदन सिंह। ओके, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट 3 नंबर की ओर। 3 नंबर का क्वेश्चन है, सही कथन के आगे सही का एवं गलत कथन के आगे गलत का चिन्ह लगाएं। तो सही गलत है, ओके, ट्रू फॉल्स है। तो देखिए क नंबर, गुरु हरगोविंद ने खालसा पंथ की स्थापना की। तो यह गलत है। ओके, गुरु गोविंद ने खालसा पंथ की स्थापना नहीं की थी। अब देखिए ख नंबर, मेवाड़ एक राजपूत राज्य था। तो यह सही है। ओके, फिर देखिए नेक्स्ट ग नंबर, सूरजमल के नेतृत्व में जाट बेहद शक्तिशाली हो गए थे। तो यह भी सत्य है। फिर देखिए नेक्स्ट घ नंबर, सवाई जयसिंह दिल्ली के शासक थे। तो यह गलत है। ओके, फिर देखिए नेक्स्ट, मराठे चौथ और सरदेशमुखी कर वसूल करते थे। तो देखिए मराठे चौथ और सरदेशमुखी कर वसूल करते थे, यह सत्य है। ओके, यह बिल्कुल सत्य है, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर की ओर। क्वेश्चन आंसर का पहला नंबर देखिए, नादिर शाह के विजय के बाद किस प्रांतीय शासक ने आत्महत्या कर ली? तो बताना है कि नादिर शाह के विजय के बाद किसने आत्महत्या कर ली थी। तो इसका आंसर देखिए, नादिर शाह के विजय के बाद शहादत खां ने आत्महत्या कर ली। ओके, शहादत खां ने आत्महत्या कर ली थी। फिर देखिए सेकंड नंबर, किसके शासनकाल में जाटों का शासन अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया? तो इसका आंसर देखिए, सूरजमल के शासन काल में जाटों का शासन अपने चरमोत्कर्ष पर पहुंच गया। फिर देखिए तीसरा नंबर, तीसरा नंबर का क्वेश्चन है, किस शासक के शासनकाल में सिख शक्तिशाली हो गए थे? तो बताना है कि किसके शासनकाल में सिख शक्तिशाली हो गए थे। तो देखिए इसका आंसर, महाराजा रंजीत सिंह के शासनकाल में सिख शक्तिशाली हो गए थे, महाराजा रंजीत के शासनकाल में। ओके, इसे नोट कर लीजिए। फिर देखिए next four number, four number का क्वेश्चन है, मराठे किस युद्ध प्रणाली में काफी पारंगत थे? तो इसका आंसर है देखिए मराठे छापामार गुरिल्ला युद्ध। ओके, छापामार यानी कि गुरिल्ला युद्ध प्रणाली में काफी पारंगत थे, जिसमें छुप छुप कर मतलब युद्ध किया जाता है। ओके, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, आइए चर्चा करें से। ओके, तो चर्चा करना है, इसमें थोड़ा सा लंबा लंबा आंसर होगा, तो इसको ध्यान दीजिएगा। चर्चा करना थोड़ा सा विस्तार से चर्चा किया जाता है, तो इसका आंसर लंबा होगा। क्वेश्चन है, औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य क्यों बिखर गया? तो बताना है कि औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य क्यों बिखर गया। तो इसका आंसर देखिए, औरंगजेब की मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य के पतन का एक प्रमुख कारण गद्दी पर दुर्बल एवं अयोग्य बादशाहों का आना था। मुगल बादशाहों की दुर्बलता का लाभ उठाकर प्रांतीय सूबेदार व मनसबदार अपने आप को शक्तिशाली बनाने में लग गए। इन पर नियंत्रण रखना केंद्रीय सत्ता के लिए कठिन हो गया। जैसे ही ये प्रांतीय सूबेदार राजनीतिक, आर्थिक एवं सैन्य शक्ति के रूप में अपने को मजबूत किए, प्रांतों पर इनका पूर्ण नियंत्रण स्थापित हो गया। उसने राजस्व पर भी अपना नियंत्रण स्थापित कर लिया, जिससे मुगल केंद्रीय सत्ता के राजस्व में भारी कमी आई। इन सब कारणों से औरंगजेब के मृत्यु के बाद मुगल साम्राज्य बिखर गया। ओके, तो आप इसे नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मुगल साम्राज्य के पतन के बाद किन नए राज्यों का उदय हुआ, इसके उदय के लिए कौन से कारण उत्तरदायी थे? तो देखिए इसका आंसर, मुगल साम्राज्य के पतन के बाद हैदराबाद, अवध, बंगाल, मेवाड़, मारवाड़ आदि नए राज्यों का उदय हुआ।
ओके, फिर देखिए इसका क्या क्या कारण उत्तरदायी है। उत्तरदायी कारण नीचे देखिए, नीचे दिया हुआ है, मुगल साम्राज्य के दुर्बल शासकों ने मुगल वंश की शक्ति एवं प्रतिष्ठा नष्ट कर पतन का मार्ग प्रशस्त कर दिया। मुगल साम्राज्य के कमजोर होते ही सूबेदारों एवं जमींदारों ने अपने आप को काफी शक्तिशाली बना लिया। वे नए राज्यों की स्थापना के लिए प्रयास करने लगे। उपरोक्त कारण ही नए राज्यों के उदय के लिए उत्तरदायी थे। ओके, तो इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा अगला क्वेश्चन है, सिखों को गुरु हरगोबिंद ने लड़ाकू जाति के रूप में क्यों परिवर्तित किया? तो बताइए कि सिखों को गुरु हरगोबिंद सिंह ने लड़ाकू जाति के रूप में क्यों परिवर्तित किया? तो इसका आंसर देखिए, औरंगजेब के समय से ही सिख पंजाब की राजनीति में महत्वपूर्ण भूमिका निभाते आ रहे थे। सिख जाति को एक लड़ाकू जाति के रूप में परिवर्तित करने का काम गुरु हरगोबिंद ने किया था। गुरु गोविंद सिंह ने सन 1699 ईस्वी में खालसा पंथ की स्थापना की थी। इनके नेतृत्व में सिख एक राजनीतिक एवं फौजी शक्ति के रूप में उभरे। उन्होंने राजपूत एवं मुगल साम्राज्यों के खिलाफ कई लड़ाइयाँ लड़ी। गुरु गोविंद सिंह की मृत्यु के पश्चात सिखों का नेतृत्व बंदा बहादुर के हाथों में आ गया। उसने यमुना और सतलज नदियों के बीच के क्षेत्रों पर अपना अधिकार कर लिया। सिखों ने अपने आप को
पहले जत्थों में।
और बाद में मिसलों में गठित किया। इनकी संयुक्त सेनाएं दल खालसा कहलाती थी। नादिर शाह और अहमद शाह के आक्रमणों से उत्पन्न स्थितियों का लाभ उठाकर सिखों ने पंजाब में अपनी स्थिति सुदृढ़ कर ली थी। इस तरीके से एक आंसर हमारा कंप्लीट होता है, इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, मराठों के उत्कर्ष के लिए भौगोलिक कारण किस प्रकार सहायक सिद्ध हुआ? तो बताना है कि मराठों के उत्कर्ष में भौगोलिक कारण किस प्रकार सहायक सिद्ध हुआ। तो इसका आंसर देखिए, शिवाजी के नेतृत्व में मराठा शक्ति का उत्थान मध्यकालीन भारत के इतिहास की एक महत्वपूर्ण घटना थी। मराठों का राजनीतिक उत्कर्ष अंग्रेजों के शासनकाल में हुआ। मराठों के उत्कर्ष के निम्नांकित कारण थे, जैसे कि क नंबर देखिए, महाराष्ट्र की भौगोलिक स्थिति जटिल थी। यह पहाड़ों, नदियों, जंगलों एवं अनुपजाऊ भूमि वाला क्षेत्र था। इस कारण यहाँ के लोग जुझारू होते थे। ख नंबर देखिए, मराठे पहाड़ी प्रदेश होने के कारण स्वस्थ एवं बलिष्ठ होते थे। फिर ग नंबर देखिए, मराठे छापामार युद्ध शैली में काफी निपुण थे।
पेशवाओं की देखरेख में मराठों ने एक अत्यंत सफल सैन्य संगठन खड़ा कर लिया। तो यही सब भौगोलिक कारण थे जिसके कारण मराठों का उत्कर्ष संभव हो पाया। तो इसे आप नोट कर लीजिए। अब हम लोग बढ़ते हैं इस चैप्टर का लास्ट क्वेश्चन की ओर। हमारा क्वेश्चन है, देखिए, बंगाल में राजधानी परिवर्तन क्यों किया गया? तो बताना है कि राज, बंगाल में राजधानी परिवर्तन क्यों किया गया। तो इसका आंसर भी लंबा होने वाला है, ओके, क्योंकि ये चर्चा करे से है तो थोड़ा सा लंबा लिखना पड़ेगा आपको। तो देखिए आंसर, स्वतंत्र बंगाल राज्य का संस्थापक मुर्शिद कुली खां था। उसने राजस्व प्रशासन पर अपना नियंत्रण स्थापित किया। प्रशासनिक सुविधा के लिए अपनी राजधानी ढाका से मुर्शिदाबाद स्थानांतरित किया। अंग्रेज व्यापारियों द्वारा किए जा रहे दस्तक के दुरुपयोग को रोकने का प्रयास किया। मुर्शिद कुली खां के बाद सुजाउद्दीन खां सूबेदार बना। 1733 ईस्वी में बिहार को बंगाल सूबा से जोड़कर अली अलीवर्दी खां को नायब नाजिम के रूप में नियुक्त किया गया। अलीवर्दी खां बंगाल के नवाब सरफराज खां की हत्या कर 1740 ईस्वी में बंगाल का नवाब बन बैठा। इसके बाद वह एक स्वतंत्र शासक के रूप में शासन करने लगा। अलीवर्दी खां ने अपनी स्थिति में सुधार किया और अंग्रेज व्यापारियों पर अंकुश लगाया। इन्हीं सब कारणों से बंगाल की राजधानी को परिवर्तित किया गया। तो ये है इसका आंसर, इसे आप नोट कर लीजिए। आई होप आपको वीडियो समझ में आया होगा। कहीं पर दिक्कत होगा तो आप मुझे कमेंट कर दीजिए, मैं डाउट सेशन में क्लियर कर दूंगा। और बाकी वन चैप्टर से लेकर नाइन चैप्टर तक आपको मेरा चैनल का प्लेलिस्ट में सारा आंसर मिल जाएगा। ओके, वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करके अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। और
इसी प्रकार के मेरे सभी वीडियो देखने के लिए इस सब्सक्राइब बटन को प्रेस करके सब्सक्राइब करें और साथ ही यहाँ पर बेल आइकन को ऑल में क्लिक करें।
इसके बाद HDS tutorial को टच करें, आपके सामने कुछ इस तरीके का पेज ओपन हो जाएगा। अब आपको प्लेलिस्ट पर टच करना है, आपके सामने कुछ इस तरीके का मेरा सारा प्लेलिस्ट ओपन हो जाएगा, class six seven eight nine subject wise और चैप्टर वाइज। तो यहाँ से आप सारा वीडियो मेरा देख सकते हैं। धन्यवाद।